नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज का ये हमारा वीडियो जिसमें किसी तरह से किसी ग्रह की चर्चा या किसी ज्योतिष सूत्र की चर्चा नहीं है। ये ज्योतिष से संबंधित वीडियो या ज्योतिष के क्षेत्र से संबंधित वीडियो सभी के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, पिछले बहुत लंबे समय से हम ज्योतिष के क्षेत्र में हैं और अक्सर हम देखते आ रहे हैं कि बहुत बड़ी संख्या में ज्योतिष विद्वान ज्योतिष के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। एक से एक बढ़कर विद्वान हमारे आसपास देखने को मिलता है। दोस्तों, ये एक ऐसी पवित्र विधा है, एक ऐसा माध्यम है जिससे हम अपने जीवन में आने वाली परेशानियों को कम कर सकते हैं। लेकिन अगर यही ज्योतिष या ज्योतिष विद्वान अगर किसी प्रकार की समस्या हमारे जीवन में उत्पन्न कर दे तो फिर ऐसी विधा का क्या फायदा है। दोस्तों, पिछले तीन चार साल पहले से लेकर और आज तक हमारे पास लगभग छः से सात केस ऐसे आ चुके हैं जिसमें किसी व्यक्ति से किसी ज्योतिष विद्वान ने यह कहा है कि भाई आपकी कुंडली तो ये बोलती है कि आपकी तो मृत्यु निकट है या आने वाले दो महीने में आपकी मृत्यु की संभावना बनती है। दोस्तों, किसी की मृत्यु के बारे में प्रिडिक्शन करना सबसे बड़ा अपराध है। पहले तो ये समझने की बात है कि मृत्यु होगी या नहीं होगी ये ईश्वर के हाथ में है। लेकिन जैसे ही उस व्यक्ति को ये पता चलता है कि मेरी कुंडली के अकॉर्डिंग सामने वाला विद्वान ये कह रहा है कि दो महीने में मेरी मृत्यु हो जाएगी, उसके चेहरे की हंसी और उसके जीवन का रोमांच खत्म हो जाता है। पल पल टेंशन्स में जीने लगता है वो, उसका मन उखड़ने लगता है, उसके चेहरे पर अजीब सा डर दिखाई देने लगता है। दोस्तों, मृत्यु एक अवश्यंभावी सत्य है जो होना ही है, लेकिन ईश्वर ने केवल इसके समय को इसलिए निर्धारित नहीं किया है कि इंसान आजादी के साथ अपने जीवन को जी सके। यदि इंसान को यह पता होगा कि उसकी वैलिडिटी इतनी है तो इंसान उस वैलिडिटी के चक्कर में अपने जीवन को अच्छे से जी ही नहीं सकेगा।
अपनी ज्योतिष का लोहा मनवाने के लिए, या ये कहा जाए कि अपने आप को ज्योतिष के क्षेत्र में साबित करने के लिए बिना कारण के कुछ लोग इस तरह की भविष्यवाणियाँ करते हैं, बेबाक होकर करते हैं। ये एक ज्योतिष विधा का अपमान है। सबको पता है संसार में जितने लोग हैं सबकी मृत्यु होनी है। तो इस तरह से किसी की मृत्यु का पूर्वानुमान लगाकर या उसके सामने इस बात को स्पष्ट तौर से कहकर आप उसे आज से ही मृत्यु के मुंह में धकेल देते हैं। ये फूहड़ता का प्रदर्शन है, ज्योतिष के नाम को बदनाम करने का प्रयास है। तीन साल पहले दोस्तों एक हमारे पास इस तरह का केस आया था। दिल्ली की एक बुजुर्ग महिला जिनकी उम्र लगभग अट्ठावन साल थी, नवंबर का महीना था, उन्होंने हमको ये बोला कि गुरुजी मेरी कुंडली देखकर बताइए ना कि क्या मैं पंद्रह फरवरी के बाद जीवित रहूंगी। तो तब हमने उनसे ये पूछा कि आप ये प्रश्न हमसे पूछ क्यों रहे हो, क्या कारण है? तो उन्होंने ये बताया कि दिल्ली के किसी विद्वान ने, ज्योतिष विद्वान ने उनसे ये कहा है कि पंद्रह फरवरी आपके जीवन का अंतिम दिन होगा। दोस्तों उसके बाद हमने उनकी कुंडली को नहीं देखा और हमने उनके बारे में सिर्फ उनको एक ही बात बोली कि माताजी अब हम आपसे सोलह या सत्रह फरवरी को बात करेंगे। दोस्तों ग्रह निश्चित तौर पर हमारे जीवन पर प्रभाव डालते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ग्रहों से ऊपर भी एक महाशक्ति सर्वव्यापी मौजूद है जो इस समस्त ब्रह्मांड का संचालन करते हैं। उन्हें आप भगवान महादेव या भगवान विष्णु या भगवान ब्रह्मा किसी भी रूप में जान सकते हैं, किसी भी नाम से जान सकते हैं। दोस्तों हमारा हाथ जोड़कर उन सभी लोगों से निवेदन है जो इस तरह की बेबाक भविष्यवाणियां कर दिया करते हैं। आपकी इस तरह की बात करना या आपका इस तरह का भविष्यवाणी बेबाक होकर कर देना किसी के जीवन की मिठास को ख़त्म कर देता है।
आप अपनी प्रैक्टिस करें, ईश्वर आपको आपके क्षेत्र में असीम कामयाबी दे, लेकिन अपनी कामयाबी इस तरह से प्राप्त करने का प्रयास करना कि आप किसी की कुंडली को देखकर उसकी मृत्यु की भविष्यवाणी कर दें। मृत्यु तो जब आएगी तब आएगी, आपने जो उसे डेट बता दी है वो तो आज से ही उस डेट तक ना भी बेचारा मरता होगा तो मर जाएगा। इसलिए ऐसी गलती भूल कर भी ना करें। यदि उसकी कुंडली में किसी भी प्रकार का कोई दुर्योग बना हुआ भी दिखाई देता है तो आप उसे सिर्फ इतना इंडिकेट करें कि आने वाले समय में आपके स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव आ सकते हैं, आपको सचेत रहना चाहिए, और उन्हें कुछ सशक्त उपाय बताएँ जिससे कि उस जीवात्मा का बचाव हो सके, उसके कष्टों में कमी आ सके। ज्योतिष किसी को सहारा देने का माध्यम है, किसी के कष्टों को कम करने का नाम है। इससे अपने स्वार्थ को सिद्ध करने का प्रयास न करें, ये अच्छा नहीं है, ये महादेव की शान में गुस्ताखी है। हमारा ये वीडियो, इस वीडियो में कही गई बात यदि किसी भी व्यक्ति को बुरी लगती है, हम हाथ जोड़कर क्षमा चाहते हैं, लेकिन ये बातें इस तरह के लगातार छः सात केस हमारे पास आए, हम इन बातों को सुनकर बहुत निराश हुए, इसलिए हम इस वीडियो को बनाने पर मजबूर हुए। दोस्तों, हम आप सभी के उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं। भगवान शंकर की असीम अनुकंपा आप सभी पर बनी रहे। अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करें। रोज एक नया दिन महादेव का आशीर्वाद है। तो दोस्तों, अगले वीडियो में आपके सामने उपस्थित होंगे एक नए विषय, एक नई जानकारी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।